नमस्कार फ्रेंड, Shrimatiji ki Rasoi Lifestyle में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को बेसन का लड्डू बना के दिखाने वाली हूँ। तो देखिए आप लोग, मैंने घी डाल दिया है और मैंने लिया है आधा किलो बेसन फ्रेंड। तो मैं आधा किलो बेसन डाल दूँगी कढ़ाई में। तो आप लोग भी अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बना रहे होंगे। तो मैंने भी गांव में आई हूँ तो मैंने भी यही सोचा कि मैं आपको बेसन का लड्डू बना के दिखाऊं। देखिए फ्रेंड, आधा किलो बेसन मैंने डाल दिया है और इस तरह से अब मैं मीडियम आंच करके अपने बेसन को अच्छी तरह से भूनूंगी और सारी गुठलियों को फोड़ फोड़ के भूनना है और एक साथ में घी नहीं डालना है। इसी तरह से थोड़ा भुनने के बाद फिर से थोड़ा सा घी मैंने डाल दिया है। ज़्यादा घी डाल देंगे तो चिपकने लगेगा और हमारा बेसन गुठलियाँ पकड़ लेगा, इसलिए थोड़ा-थोड़ा घी डाल करके सारी गुठलियाँ को फोड़ते हुए आपको बेसन भुनना है। तो फ्रेंड, ये दिखने में तो छोटा सा टाइम दिख रहा है आपको, लेकिन ये बेसन भुनने में काफ़ी टाइम लग जाता है। कम से कम, बहुत कम से कम भुनेंगे तो इसे आधा घंटा लग जाता है। तो आप देखिए, आधा घंटा भूनते मुझे हो गया है तो हमारे बेसन का कलर एकदम चेंज हो गया। तो आप देख सकते हैं इस तरह से कलर आ जाए और अच्छा सा सुगंध आने लगता है फ्रेंड। तो फ्रेंड, अगर मेरे चैनल पे अगर आप लोग कोई न्यू हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। तो फ्रेंड, इधर देखिए मैंने शक्कर भी पीस के ले लिया है। आधा किलो ये बेसन है तो ढाई सौ ग्राम, ढाई या तीन सौ ग्राम तक लगभग शक्कर है। इसमें मैंने इलायची पाउडर पीस के डाल दिया है। इधर काजू बादाम किस किस कट कर लिया है। तो फ्रेंड, इस तरह से हमें बेसन को अच्छी तरह से छान लेना है। बिना छाने कभी भी लड्डू नहीं बनाएं, नहीं तो मुंह में ये छोटी-छोटी गुठलियाँ जो है मुंह में आएंगी तो स्वाद ख़राब हो जाता है। इसलिए हमें अच्छी तरह से रगड़ रगड़ करके पूरे बेसन को छान लेना है। तो इस तरह से मैंने आपको दिखा दिया। इसमें अच्छी तरह से मैंने छान के ले लिया, काजू बादाम किशमिश भी डाल दिया फ्रेंड। अब मैं ऊपर से घी डालूंगी और इसे अच्छी तरह से हाथों से मसल लूँगी।
तो एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा है और दूसरे हाथ से मैं मसल रही हूँ। तो इसी तरह से पूरे बेसन और शक्कर को मिक्स कर देना है फ्रेंड। तो मैं आपको दोनों हाथ से मिक्स करके कुछ देर के बाद दिखाती हूँ और आप मेरे वीडियो पर बने रहना कि कैसे मैं अच्छी तरह से मिक्स किया है और ऊपर से मुझे और घी डालना है। तो आप देख सकते हैं मैंने दोनों हाथों से अच्छी तरह से मसल लिया है शक्कर बेसन को। अब मैं एक लड्डू बना के आपको दिखा रही हूँ कि इसमें घी और लगेगा कि नहीं। तो देखिए थोड़ा सा कठिनाई हो रही है बनाने में तो मैं इसमें और घी डालूँगी फ्रेंड, और पूरा लड्डू बना के आप लोगों को दिखाती हूँ। थोड़ा सा और घी डालना है, कम से कम पचास ग्राम साठ ग्राम और घी डालेंगे। इस तरह से देखिए हमारा लड्डू बन के तैयार हो गया। Thank you.